हालो स्टूरेंट्स दिस अरजना चोहान वेलकम टू टार्गेट स्टूरी पॉइंट और यह क्वेशन एक स्टूडेंट है राधी शाम उन्होंने मुझसे पूछा है इन फेक्ट अगर आप भी कोई क्वेशन पूछना चाहते हैं जस्ट लेवा कमेंट विद यूर क्वेश वहाँ पर मेंशन कर दीजे ठीक है और नेक्स्ट वीडियो जो भी होगा जिस क्वेशन को भी आप पोचेंगे उसमें मैं आपका नाम अनौंस कर दोगी चालिए इस टाइब के जितने भी क्वेशन हैं अगर आप क्लास 6 की NCRT बुक उठा कर देखेंगे तो वहाँ पर चेप्टर नेम हैं प्लेइंग बिद नंबर्स ठीक है ये क्वेशन वहाँ पर बहुत सारे आपको मिल जाएंगे ठीक है अब देखतें कि इस क्वेशन को कैसे सॉल् जाते हैं इट्स मीन कि हमने हाइस्ट कॉमन फैक्टर को फाइंड करना है यह जो 166 को अगर डिवाइद करें तो कितना रिमेंडर बशना चाहिए 5 and 237 को अगर डिवाइड करता है then remainder should be 7 इतना होना चाहिए okay so जो given है उसको write down कर लेते है given that when 166 is divided by the required number then the remainder is 5 right that number divides क्या होना चाहिए किस number को डिवाइड करेगा हो 166 minus 5 that is 161 ठीक है exactly exactly इस number को वो divide करना चाहिए right and when the required number when the required number divides 237 okay 237 को डिवाइड करता है then the remainder is तब हमारे पास remainder क्या है then the remainder is 7 ठीक है then that number 100 sorry 237 237 minus 7 that is number क्या हो जाएगा 230 exactly okay तो यहां से एक बात हमें समझ में आ गई कि अगर 166 को वो required number से डिवाइड करते हैं तो remainder 5 होता है तो इसका मतलब वो number 166 minus 5 that is 161 को exactly divide कर रहा होगा ऐसे ही अगर वो number 237 को divide करता है है ना तो हमारे पास remainder कितना होना चाहिए 7 होना चाहिए और अगर हम subtract इसको करते हैं it will be 230 ठीक है इसको exactly वो divide करना चाहिए तो यहां से हमें क्या बात समझ में यहां से यह आया कि the required number divides 161 ठीक है and 230 exactly इसका मतलब इन दोनों नंबर को वो exactly divide करेगा ठीक है तो यहां से अब आपको point समझ में आ जाना चाहिए कि हमें finally करना क्या है So, we need the required number equals to HCF of 161 and 230 Now, we will find HCF of 161 and 230 So, आपको याद होगा कि जब भी ऐसा HCF इस division method से हम लोग find करते थे तो छोटे number से बढ़े number को हमेशा divide करते थे 166 हमाने पास smallest number है and 237-7 it is 230 ठीक है इसको हमें divide करना होगा तो चेक करते है 161 से कितने times आएगा तो यह last digit तरिके से hide कर लेते चेक कर यह 16 तूजा कितना होगा 32 तो में 23 में नहीं जाएगा तो इट विल one time याद करो कैसे करते थे यह यहाँ से कट किया इसको यहाँ से कट किया तो 16 तूजा 32 हो जा रहा है है ना तो जो कि 23 से जादा है तो हम क्या करेंगे इसको one time divide करेंगे so 161 subtract करिए 10-1 is 9 here and 12-6 is 6 आप 69 से 161 को आप divide करिए फिर से आप 9 कट कर दीजिए 1 कट कर दीजिए 6-2 जा 12 and 6-3 जा 18 इसका मतलब यह 2 times चला जाएगा ठीक है यह division की technique होती है जिससे थोड़ा सा जल्दी हम कर सकते हैं ओके तो 3 times यह नहीं जा सकता 2 times यह जाएगा ओके तो 2-9 जा 18 carry 1 and 2-6 12 plus 1 13 now 11-8 is 3 and यहां से रहेगा 5 5-3 is 2 and it is 69 ओके तो यहां चेक कर लेते यह मुझे लगता है 3 से divisible हो जाएगा तो 3-9 3-2-6 क्या रागे है remainder 0 हमारे पास remainder आगे तो यहां से हम क्या क्या बोल सकता है statement क्या होगी the HCF of 161 and 230 क्या है it is 23 right 23 होगा so the required number the required number equals to 23 I hope you understood the concept